Yogini Ekadashi कब है 2024 व्रत पारण समय। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। योगिनी एकादशी 2024, योगिनी एकादशी 1 या 2 जुलाई कब है, जाने सही तारीख, पूजा का मुहूर्त। योगिनी एकादशी 2024 इस दिन व्रत या उपवास करने से हर तरह के पाप खत्म हो जाते हैं, साथ ही कई यज्ञों को करने का फल भी मिलता है। योगिनी एकादशी 1 या 2 जुलाई कब मनाई जाएगी? योगिनी एकादशी 2024 आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की 11वीं तिथि पर योगिनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। भगवान श्री कृष्ण से खुद युधिष्ठिर को योगिनी एकादशी के महत्व के बारे में बताया था। ऐसी मान्यता है कि जो इस व्रत को करता है उसे पृथ्वी पर सभी तरह के सुख प्राप्त होते हैं। व्यक्ति जन्म मरण के बंधन से मुक्ति पाता है। योगिनी एकादशी का व्रत करने से 88,000 ब्राह्मणों को भोजन कराने के समान फल की प्राप्ति होती है और व्रती को वैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है। इस साल योगिनी एकादशी 1 या 2 जुलाई किस दिन है, जाने सही तारीख, पूजा का मुहूर्त। योगिनी एकादशी 1 या 2 जुलाई 2024 में कब है? पंचांग के अनुसार आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि की शुरुआत 1 जुलाई 2024 को सुबह दस बजकर छब्बीस मिनट पर होगी और समाप्ति 2 जुलाई 2024 को सुबह आठ बजकर बयालीस मिनट पर होगी। शास्त्रों के अनुसार एकादशी व्रत उदयातिथि से मान्य होता है। ऐसे में इस साल योगिनी एकादशी 2 जुलाई 2024 को मनाई जाएगी। योगिनी एकादशी का शुभ मुहूर्त। योगिनी एकादशी के दिन श्री हरि की पूजा सुबह की जाती है, इसीलिए सुबह आठ बजकर छप्पन मिनट से दोपहर दो बजकर दस मिनट तक शुभ मुहूर्त है। वहीं योगिनी एकादशी का व्रत पारण 3 जुलाई 2024 सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह सात बजकर दस मिनट पर किया जाएगा। योगिनी एकादशी व्रत क्यों किया जाता है? पद्म पुराण के मुताबिक इस दिन व्रत या उपवास करने से हर तरह के पाप खत्म हो जाते हैं, साथ ही कई यज्ञों को करने का फल भी मिलता है। इस एकादशी पर श्री लक्ष्मी नारायण का पवित्र भाव से पूजा करना चाहिए। भूखे को अन्न तथा प्यासे को जल पिलाना चाहिए। एकादशी पर रात्रि जागरण का बड़ा महत्व है। इससे संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य मिलता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये योगिनी एकादशी वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.